नमस्कार दोस्तों, a very good morning to all of you, तुफानी पहाडी में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागदा दोस्तों, मेरा नाम है रोहित मिंडा, रोज सुबा हमारी currentFS की class होती है, और currentFS के साथ हम दिन की शिरुवात करते हैं, और आज सुबा दिन की शिरुवात भी हम currentFS के साथ ही करें क्योंकि हमारी परिक्ष्यां के अंदर, हमारे ऑग्जाम के अंदर जो currentFS आने वाले है, उपनी एक importance रहने वाली है, क्योंकि काफी सारे सवाल, जो होते हैं हमारे exam के अंदर, यह पूछे जाता है current हमारे लिए बहुत जादा important जो है वो हो जाता है और उसी को हम पढ़ते हुए आगे चलते हैं तो आज आज का दिन यानि कि 20 December 2022 के most important current affairs को हमारी इस class के अंदर हम discuss करेंगे class को जल्दी से जल्दी अपने दोस्तों के साथ share कर दीजिए अगर आप पहुंच चुके और जल्दी से जल्दी यहाँ पर अपनी presence को show कर दीजिए और उसी के साथ साथ अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बैल इकन दबाना नहीं भूलना है चली अब बात करें घ्राँ चैनल के क्लास की तो यूट पाट करेंगे जयसे कि मैंने आपको पहले भी अग्जाम का hari चैये वह यूट का एक्जाम है जो पतवारी का था पत्वादी का एक्जाम है और चाहिए मैं बात करने हम पर टी जटी कमिशन के एक्जाम है देखिए वहुत जल्दी आने वाली है विकेंसी को आप मानके चलिए ठीक है तो इस को लेकर च्छाहिए को सब्सक्राइब और जेओ वेवे में भी और सारी वेकेंसिस आएंगी और बहुत सारी वेकेंसिस आने वाली हैं तो इन वेकेंसिस को लेकर जब एक्जाम कंड़क्ट किया जाएगा तो इस एक्जाम में हमें पूछे जाएंगे current affairs तो current affairs को अभी आप छोड़ नहीं सकते हो क्योंकि चाहे आप साल बाद एक्जाम देने वाले हो चाहे आप एक साल बाद एक्जाम देने वाले हो चाहे आप छे महीने बाद एक्जाम देने वाले हो तो परिक्षया के अंदर वो current affairs भी आपको आने वाले है तो आपको अभी स के सवाल थे उसमें तीनों वर्षों के सवाल थे तो मैं यह नहीं कहूंगा कि आपको तीन वर्ष का गरेंट फिर पढ़ना है डेली बेसिस के उपर अपने प्रॉपर नोट्स बनाते रहना है जब भी आप प्रिक्षा देने जाओगे चाहे चाहे साल बात जा रहे हो आपके म पहले को लिए इंडियान नेवी को मिला भारतिय भारत के दौरह सवदेशी बनाया हुआ एक इंडियन नेवल शीप डै इस आई एनस मौरब कव यह हैं इस मौर्मुगाव जिसकी रचना भारत के अंदर करीगिए इसको बनाया किसने इसने मैजगाउन नाम की एक कमपनी जो भारत में काम करती है उसने खुद बनाया है इसको इसको डिजाइन भी भारत ने खुद किया है ये एक missile destroyer है यानि कि दुश्मन से आने वाली missiles को destroy करने का काम करता है ये एक missile destroyer है जिसको अब इंडिया नेवी में commission कर लिया गया है इसको डिजाइन किया है इंडिया नेवी की एक company in-house organization warship design bureau ने warship design bureau ने खुद इसको design किया और Mezzagon dock shipbuilders limited Mumbai ने इसको बनाया Mezzagon dock shipbuilders limited ने इसको बनाया जो की Mumbai की एक company है इसमें खुद इसको बनाया है 70 km की range है 70 km की range है torpedo या rockets को यहाँ पर prevent करने का काम जो है करता है 70 km ठीक है 70 km दूर से तो इसके बारे में ध्याम में रखेगा बहुत important है चलिए आगे बढ़ेगे जवाली MLA sworn in as a pro time speaker चंदर कुमार जी की बात हो रही है यहाँ पर चंदर कुमार जो है वो हिमाचल विधान सभा के pro time speaker बने है चंदर कुमार जो की जवाली से MLA है वो यह यह बने है pro time speaker किसके हिमाचल प्रदेश विधान सभा के हिमाचल प्रदेश विधान सभा के यह हिमाचल का रंट अफेर है तो हिमाचल का रंट अफेर हम बात करें तो विधानसभा की बात हम यहां पर करने जा रहे हैं, आप समको पताय हुआ कि हिमाचन परदेश में चुनाव हुए हैं और हिमाचन परदेश की नहीं विधानसभा इन जो जो विधायक को शपत दिलाने के लिए एक टैंपरी किया जाता। जैसे ही आज ये प्रोटव स्पिकर अपॉइंट होगा तो प्रोटव की कर जी अब सारे MLS को शपत दिलाएंगे जितने भी हमारे MLS हैं इनको शपत दिलाई जाएगी तो इनकी शपत लेने के बाद MLS जो है वो speaker चुनेगे वो speaker का chain करेंगे और speaker का chain होते ही pro time speaker का कारया जो है वो खतम हो जाएगा इतनी सी बात आपने ध्यान में रखनी है यह बहुत important है तो यह हमारे जो राजयपाल है रजिंदर अर्लिकर जी इन्होंने यहाँ पर जवाली MLS चंदर कुमार जी को यहाँ पर ओद दिलाई है ओद दिलाई है इसके बाद बात करें तो इनके नाम के ओपर काफी सारे credit है क्योंकि यह काफी महतपरण हो जाता है इसलिए आपको पता होना चाहिए की इन्होंने क्या-क्या किया है चंदर कुमार जी आपकी काफी चर्चा में गएगी क्योंकि आपको परिक्षा में सवाल भी आएगा कि हमाचल परदेश की 10 विधांस जबा के प्रोटें स्पिकर कौन मने थे तो अगर मैं चंदर कुमार जी की बात करूँ, य जो क्रेडिट है यह कांगड़ा में बनाया गया है National Fashion and Designing Institute वो इन्ही के क्रेडिट से बनाया गया है इन्ही के यतनों से बनाया गया है ठीक है और इसके इसके इसको बनाने के लिए राज्य सभा ने 124 करोड दिये थे और टांड़ा का जो तो यहां पर यह प्रोटम स्पीकर भी बन चुके हैं तो यह ध्यान में रखेगा आपने के लागा से टन्डा से कांगण में बनाया था जो की इनी यतनों के कारण बनाया गया है आगे बढेंगे नेक्स देखते है चलिये नुरपुर टीचर विंज अवार्ड वर रिसर्च अन टीबी निक्षे यहां पर निक्षय मित्रा की बात हमें को ध्यान हो तो निक्षय मित्रा, जो कि एक डानर होते है आपको पता होगा हमारे माचल प्रदेश के मुख्यमंत्र भी बने थे निक्षय मित्रा बने थे तो यह निक्षय मित्रा जो है अपने आप में काफी important एक scheme है तो TB patients में जो potions होता है उसको complete करने के लिए potion जो इनको देने के लिए यहाँ पर यानिकी nutrition देने के लिए निक्षय मित्रा जो है appoint किये जाते हैं TB को लेकर हम एक दिन भी observe करते हैं that is 24 March, 24 March को होता है World TB Day अब आगे बात करें तो भारत का एक target है भारत सरकार का target है कि भारत जो है वो TB free मनेगा भारत जो है वो TB free मनेगा कब तक कोन से वर्ष तक 2025 भारत जो है वो TB मुक्त हो जाएगा 2025 और इसी के साथ भारत में campaign भी चलना है TB हारेगा देश जितेगा campaign TB हारेगा देश जितेगा campaign 2025 तक हिमाचल से भी TB को खतम कर दिया लाएगा अब नूरपूर के एक हमारे teacher है निशांत शर्मा जी इनको award दिया गया है TB को लेकर यह है निशांत तो निशांत गुपता जो है इनको यहाँ पर best researcher on tuberculosis का award दिया गया है कहाँ पर दिया गया बायो टेकनोलोजी को लेकर एक conference हो रहा था जिसमें इन्होंने हिस्सा लिया और इनको यहाँ पर दिया गया award जिनको यहाँ पर दिया गया best teacher का award निशांत गुपता जी यहाँ पर biochemistry department में पढ़ाते हैं government medical college हमीरपूर के अंदर तो इसी के चलते हुए इनको यह अवार्ड जो है वो दे दिया गया अवार्ड जो है वो दे दिया गया clear जी इनको जो है वार्ड है दे दिया गया next यहाँ पर हमारे पास चर्चा होती है five electric vehicles charging station two in shimla sun मैंने आपको बताया था कि यह सरकार जो चुनकर आई है सुखविंदर सिंग सुखुज ने पहला फैसला अपना लिया था कि जतने भी हिमाचन प्रदेश के अंदर सरकारी vehicle चलते है उन सबको electric vehicle से बदल दिया जाएगा क्योंकि हिमाचन प्रदेश की सरकार चला रही है pollution मुक्त हिमाचन pollution free हिमाचल हमारा जो campaign चलेगा ठीक है परदूशन मुक्त हिमाचल परदूशन मुक्त हिमाचल जो है यहाँ पर campaign जो चलने जा रहा है ठीक है उसी के चलते हुए electric vehicle से बदला जाएगा तो electric vehicle को charge करने के लिए electric vehicle charging points भी तो होने चाहिए तो हिमाचल परदेश के अंदर बहुत ही जल्द पांच electric vehicle charging station लगाई जा रहे है और सबसे पहले इसकी शुरुआज जो होगी वो शिमला में होने जा रही है यूँकि हाँ पर यह बताया गया हिमाचल परदेश की सरकार के दोरा हिमाचल परदेश के जो deputy CM है बुकेश अगनी होतरी उन्होंने बता दिया है कि हिमाचल परदेश की जो secretariat की गाड़ी है सबसे पहले उनको electric vehicle से बदला जाएगा secretariat की गाड़ी है अब आपको यह भी पता होना चाहिए कि हिमाचल परदेश के के दोरा लिये जा रहे है क्योंकि यह चुटी अब यह कारण नहीं करने अभी क्योंकि यह बिमार होगे है करोना वाइरस हो गया है तो डिप्टी सीम ने अनॉंस किया है कि secretariat की गाड़ी है जो है वो सबसे पहले बदल दी जाएगी एक agreement sign किया गया है रजस्तान इलेक्ट्रोणिक्स इंडस्ट्री लिमिटेड और एक जो है वो सब्सेट्रीड लगाएगा तो दो यह पांच यहां पर चारज्जिंग श्रीशन लगाएगगे शिमला के अंदर चले आगे बात करेंगे भारतिया मूल के लियो वराडकर दूसरी बार बने है आइरलेंड देश के प्रधानमंत्री तो आइरलेंड देश के प्रधानमंत्री बने है इनका नाम है लियो वराडकर लियो वराडकर ठीक है लियो वराडकर यहाँ पर आइरलेंड देश के नए प्रधानमंत्री बन चुके आपको पता ह की अब आप देखें पॉर्तुगाल के जो प्रधान पूल के है ठीक है इंटोनियो कोस्टा और इसके बाद में बात करूँगा UK के जो प्रधान मंत्री वो भी कहां से वो भी यहां पर है भारत्य पूल के रिशी सुनाख तो आप देखें दुनिया भर में बहुत सारी countries में जो भारतिय बूल के प्रधान मंत्री जो बन रहे हैं तो इंडियन origin के लियो वडाकर जो है अब Ireland देश के नहे प्रधान मंत्री बन चुके है आपको पता होना चाहिए आइरलेंड कहा पड़ता है आप लैन की यह है आइरलेंड यह एयरलेंड और आपको पता यूर्द किंड accountable कैसे मंते इंगलेंड इंग्लेंड घम्रेंड यह वेल्土 है वेल इंग्रेंड डृटलेंड और नॉर्दन और Northern Ireland इन सब को मिलाकर बनता है United Kingdom United Kingdom यह बात ध्यान में रखेगा कि United Kingdom कैसे बनता है आप देखोगे Ireland आइलेंड का जो नौर्स वाला हिस्सा है यह UK का पाट है United Kingdom का हिस्सा है ठीक है Northern Ireland जो आता है UK में आता है Scotland भी UK में आएगा Wales भी UK में आता है England भी UK में आता है इन सब को मिलाकर ही बनता है United Kingdom United Kingdom यह बात ध्यान में रखेगा that is very important कि United Kingdom किस-kis को मिलाकर बनता है ठीक है England, Wales, Scotland, Northern Ireland और Ireland जो देश है इसके नए परदान मत्री लियो वराडकर लियो वराडकर लियो वराडकर यह बात ध्यान में रखना लियो वराडकर लियो वराडकर चलिए आगे बात करेंगे next हलाकी इसके बारे में आपने कल भी बात करी थी बटी यह इतनी भात्ता पुरून निउस है कि आज फिर से आपको पढ़ा रहा हूँ that is Argentina ने यहाँ पर 36 साल बाद यहाँ पर जीत लिया है क्या FIFA World Cup तो Argentina ने France को यहाँ पर 4-2 पेनल्टी गोल्स में हराया है 4-2 की पक्र से पेनल्टी गोल्स में यहाँ पर हरा कर FIFA World Cup जीत लिया है यह मैसी यह इनकी जिंदगी का अखरी FIFA World Cup था ठीक है क्योंकि इन्हों ने retirement announce किया हुआ है इसके बाद मैसी ने retirement announce किया हुआ है इसके बाद तो Argentina ने France को हरा दिया है 4-2 की पेनल्टी गोल्स के उपर फाइनल मैच जो है वो लुसेल स्टेडियम लुसेल कतर में खेला गया था यह ध्यान में रखेगा कि फाइनल स्टेडियम फाइनल मैच कहां खेला गया और लुसेल स्टेडियम कहां पे है कतर देश के अंदर है इतनी सी बात आपको ध्यान में रखनी है यह बहुत महत्ता पुरण है और उसके बाद बात करें अर्जेंटीना जो है इस वर्ड़कप इसने 36 साल बाद जीता है चुकि अर्जेंटीना ने यहाँ पर अपना तीसरा वर्ड़कप जीता है पहली बार 1978 में जीता था दूसरी बार 1986 में जीता था और तीसरी बार 2022 में जीत लिया है यह अर्जेंटीना है जिसने तीन बार आर्थ तक फीफा वर्ड़कप जीता मैसी जो है यह first goal इन्होंने किया था देखें मैसी जो है match में first goal इन्होंने किया था 23rd minute में और उसके बाद यह पहले footballer भी बने जिन्होंने यहाँ पर हर all knockout matches में World Cup में यहाँ पर score किये तो यहाँ पर awards की बात करेंगे 2000 FIFA World Cup के जो awards है टॉप टीम रेंकिंग जो रहेगी पहली टीम जो है वो अर्जंटीना है जो विनर है आपको पता है अर्जंटीना जो है वो विनर है ठीक है सब्सक्राइब पर फ्रांस है तीसरे पर क्रोशी है चोथे पर आता है मुरक्ष और मैंने आपको यह भी पताया था कि FIFA football club games जो है व बेस्ट प्लेयर इंदा FIFA World Cup 2002 तो यह मैसी को मिलता है उसके बाद golden glove अबोर्ड यह मार्टिन को मिलता है मार्टिन जो है अर्जंटीना के प्लेयर है बेस्ट गोल कीपर के तॉल पे इनको यह वो दिया रहता है फीफा यंग प्लेयर अबोर्ड जो है वह एंजो फर्नेंडेस को दिया जाता है FIFA Fair Play Award जो है इंगलेंड को मिलता है Silver Boot Award जो है यह मैसी को दिया जाता है यह अवार्ड जो है आपको जहां में रखने है ठीक है जी अगर मैसी यह वाचल में होता तो इसे DSP बना दिया जाता बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया जी हां बिलकुल चलिए तो नेक्स हमारा जो करेंट अफेर उसके अंदरम बात कर रहे है भारत ने T20 World Cup for Blind जीत लिया है जी हां भारत ने T20 World Cup for Blind जीत लिया है यह जो है भारत म और और blind people, blind crickets यह भारत में और बांगलदेश को हरा कर जीत लिया है यह T20 World Cup for Blind भारत ने मैस्टर सुनील मैन पे लिया है Man of the Series Award अजे जो है? ठीक है जी? अजे जी को मिलता है B2 डितु काटउगरी में Blind 2 काटउगरी में Man Of The Series Award और बंगलदेश के बहमद महमूद रशीद जो है इनको Man Of The Series Award मिलता है B1 की काटउगरी में तो यहाँ पर तीन काटउगरी से हैं B1, B2, B3 B1 की category में बंगलदेश के महमूद रशीद, B2 की category में अजे, B3 की category में सुनील, ठीक है, और man of the match भी सुनील, ये सब बात आपने ध्यान में रखना है, ये सब बात आपने ध्यान में रखनी है, very good, और अगर मैं बात करूँ, भारत ने blind cricket से पहले कब जीता, 2012 में जीता, 2017 में जीता, ये भी आप ध्यान में रखेंगे कि T20 World Cup for Blind Peoples भारत ने 2012 में जीता, 2017 में जीता, अभी 2022 में जीता, 2022 में जीता, चलिए, अगले current affair की तरफ आते है, फड़ा-फट हमारा जो धमाका है, तुफानी होने का धमाका वो चलता जा रहा है, हम कुछ तुफानी करते जा रहे तब भी आप कमेट सेक्शन में बता सकते हो, हाँ जी, DSP Massey Singh, very good, Indian Women Hockey Team जो है, इसने Spain को हराया और जीत लिया है, 2022 का International Hockey Federation का Nation Cup, Indian Women Hockey Team ने Spain को हरा कर जीत लिया है, तो भारतिय महिला, Hockey Team जो है, इसने Spain को हराया है, 1-0 से, और ये जो final है, ये basically Spain में खेला गया था, Spain में खे खेला गया था, 11 से 17 दिसंबर तक ये जो World Cup है, और इस किया गया, Hockey India ने अनौंस किया है कि अपने जो female players है, जो जीत के आ रहा होकी इंडिया, दो-दो लाग रुपे हर player को मिलेगे, और जो supporting staff है, उसको एक एक लाग रुपे दिये जाएंगे, एक लाग रुपे दिये जा आगे बात करेंगे भारत के सरगम कोशल, भारत की सरगम कोशल, इनको मिलता है, 2022 का Mrs. World Title, Mrs. World Title इनको जीत गया है, ठीक है, Mrs. World Title इनको मिल चुका है, यह है सरगम कोशल, यह है सरगम कोशल मुंबई की रहने वाली है, इन्होंने 63 देशों की कंटेस्टेंट्स को हराया और जीत लिया यह खिताब, आपको पता है भारत ने यह खिताब लास्ट टाइम 2001 में जीता था, 2001 में डॉक्र अधिती गौवितरकार ने यह आवाड जीता और अब 21 साल बाद भारत ने टाइटल जीता है, 21 साल बाद भारत की सरगम कोशल ने यह टाइटल भारत को दिलाया है, that is Mrs. Word 2022, Mrs. Word 2022, चले, आगे बढ़ते हैं, next देखते हैं, टैनिस प्लेयर रफेल नडाल जो है, इनको मिलता है, Association of Tennis Professional की तरफ से, Favorite Award of 2022, Fans Favorite Award of 2022, Fans के सबसे Favorite Player, and मैं कहूंगा, Word No. 1 Player, that is the Raffael नडाल, तो इनको यहाँ पर मिलता है, Fans Favorite Award of 2022, तो यह सवाल कापी important है कि Fans Favorite Award of 2022, किसको मिलता है, ठिका जी, तो Spanish Tennis Player Raffael नडाल जो है, इनको Fans Favorite Title जो है, दे दिया गया है, Association of Tennis Professionals के दौरा, और Carlos Alcras, जो हैं Spain के, इ Year Award, Most Improved Player of the Award, उसके बाद Newcomer of the Year Award, Halger Runes, Coach of the Year Award, John Carlos, उसके बाद Arthur Ashe, Humanitarian Award, Andy Murray, यह भी ध्यार में रखेगा, यह एंडी बुरे बहुत famous person है, Andy Murray, चलिए, आगे बात करेंगे, मेघाल्या की, मेघाल्या के जो मुख्या मंत्री है, इनका नाम है, Conrad Sangma, मेघाल्या के जो मुख् मेघाल्या की, जब हम बात करते हैं, तो यहां के मुख्या मंत्री का नाम है, Conrad Sangma, तो इनका एरिया में लांच कर दिया है, इनका इस टेडियम के अंदर दो इंडॉर स्टेडियम है, जो की यहां पर बनाए गए है, ठीक है, मतलब एक आउड़ोर है, दो इंडॉर स्टेड में यहां पर इसको बनाया गया, इंडॉर स्टेडियम जिसमें जिमनाजीम भी है, स्विमिंग पूल भी है, टेवल टैनिस हॉल भी है, स्क्वैश हॉल भी है, बेडिमिंटन हॉल भी है, यह यहां पर 2023 डिसमबर तक इनोगृट कर दिया रहेगा, बनकर त्यार हो जाएगा बनकर त्यार हो जाएगा चलिए आगे वड़ते हैं sports की काफी सारी news आज हमारे पास अगली news भी sports के साथ associated है और हमारे प्रक्षा के अंदर हमारे exam के अंदर सवाल भी आते है sports को लेकर इसलिए हमें सतर्क रहना है चाहत अरोडा चाहत अरोडा ने महिलाओं की 50 मिटर breaststroke swimming में के नया national record बनाया चाहत अरोडा जब यहांं बनाया जो नैस्नल रिकार्ड बनाया है जो वर्ड swimming championship यहाँ पर हो रहा था australia के अंदर australia के अंदर world swimming championship हो रहा था वहाँ पर इन्होंने national record बनाया है women's की 15 meter breast struck swimming में 50 meter breast star swimming के अंदर यह Melbourne Australia में हो रहा था swimming championship, world swimming championship वहाँ पर इन्होंने जो record है बना दिया है record जो है वो बना दिया है चलिए आगे बाद करते हैं ठीक है next राजस्थान का थल छापड जो सेंचुरी है इसको मिल गया है protection सुरक्षा मिल गया है थल थापड थल थापड सेंचुरी फेमस थल थापड ब्लाक बक सेंचुरी जो है चुरू डिस्टिक में पढ़ता है राजस्थान के यहाँ पर इसको protected power मिल है क्योंकि यहाँ पर state government जो है basically यह eco sensitive john का size जो है वो reduce करने जा रही है तो अभी इसको protection मिल चुका है देखिए protection देने का मतलब यहाँ पर क्या होता है कि राजस्थान हाइप और दिया है complete prohibition का अब complete prohibition wildlife century action में क्या होती है देखिए इंडिया में ना wildlife protection act जो है ठीक है इंडि ठीक है अब wildlife act भारत में 1970 में आता है उससे पहले भारत में कोई कारून नहीं था अब जो ऐसे एरिया जहाँ पर फ्लोरा और फोना की पर जातिया लुप्त हो रही है खतम हो रही है एंडेंजर हो रही है ऐसे areas को eco sensitive zone या फिर protected area जो है declare कर दिया जाता है century declare कर दिया जाता है अब होता गया है कि ऐसे में फिर public involvement कम हो जाती है अब centuries जो होती है वो private भी होती है और public ond भी होती है और उसके बाद भी अगर एक century के बाद भी अगर उसमें ऐसा खतरा रहता है species के खतम होने का खतरा रहता है परजातियों के खतम होने का खतरा रहता है तो फिर उस particular area को हम national पार्ण के लिर करते हैं कि नाश्चनल पा निगरेलर कर देते हैं में उस एरिया में फ्लोरा और फंछा की परजातियों भताने ब के लिए तो अभी राजस्थान की सरकार यह जो तालचापड हमारी संचुरी है चुरू डिस्टिक के अंदर इसका जो एरिया है र्ड्यूस करने जा री ती यानि कि इसमें से कुछ एरिया बाहर निकालने जा री ती पर्टक्टेड एरिया से तो यहां पर अभी क्या कर दिय है हाई कोट ने रजस्टान हाई कोट ने ओर दे दिया है complete protection complete protection complete protection तो आपको सिरफ इतना ध्यान रखने है कि तलचापड कहां पे तलचापड century कहां पे है यह चुरू district of Rajasthahn में पढ़ती है चुरू district of Rajasthahn में पढ़ती है चलिए तो दोस्तो यह था आज का हमारा current effort मैं उमीद करता हूँ कि हमारी speed के साथ आपको मला आया होगा आपको सब कुछ समझ में आया होगा किसी भी student को किसी भी तरह का doubt रहा तो आप comment section में पूछ सकते है अब बारी है कुछ multiple choice questions की धड़ा धड़ा आपकी screen पर questions आएगे आपको करना है उत्तर हाँ जी देवी और सजनों बताइए देवी और सजनों जल्दी से बताइए क्या आप तयार है क्या आप तयार है तुफानी करने के लिए mcqs की बारी आ चुकी है आपका जोस जो है वो हाई होना चाहिए हाँ जी comment section में जल्दी से बता दीजिए और जितने बच्चे class देख रहे अगर class अच्छी लग दिया तो भईया like वाला button दबा दिया अगर शर्माने की जुरुत नहीं होती है like वाला button like like वाला button भी दबाया करो ठीक है एक button आपके सामने रहता है very good very good दबादो दबादो सारे दबादो चलो चलो यह रा पहला सवाल देवी और सकनो आपकी screen पर पहला सवाल आपकी screen पर आ चुका है तो पहला सवाल क्या कहता है international migrants day international migrants day कब होता है हां जी 16 दिसंबर 17 दिसंबर 18 दिसंबर 21 दिसंबर migrants day हां जी migrants को लेकर एक दिन observe किया दाता है कब observe किया दाता है बताओ जल्दी से बताओ बढ़िया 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 बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया काफी बच्चों के अंसर आ रहे हैं बहुत बढ़िया बढ़िया साहिल नक्षु भारत अरुना रोजी ट्रिकी मुकेश सुमन जी यहां बहुत बढ़िया तोयेश नक्षु बहुत बढ़िया बहुत दिसम्बर को होता है, 18 दिसम्बर को, 18 दिसम्बर को हम अब्जाब करते हैं, क्या अब्जाब करते हैं, International Migrants Day, चलिए अगला सवाल आपकी स्कीन पर आ गया है, भारतिया भूल के लियो वडाकर इन में से किस देश के नए प्रधानमंतरी बने है, इन में से किस देश के प्रध प्र्धान मंत्री बने कि इस प्रादम्धा इडहांड चलौट ने एडेMI of a robra भारत ने हां पर किस कंट्री को हरा कर बाध नो पर किस कंट्री को हरा कर तीक है जीत लिया जो कि चिन्ह स्वामी स्टेडियम बंगलूरु में खेला गया हां जी दा वर्ड कफ पॉर ब्लाइड यू बताइए जल्दी से टी ट्वन्टी वर्ड कफ ब्लाइड जो है भारत ने जीत लिया है अंजी किस देश को हराया किस देश को हराया भारत ने उत्तर दो मेरे दोस्तो जल्दी से जल्दी उत्तर दो वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड तो भारत ने हराया बंगलादेश को भारत ने हराया बंगलादेश को चलिए अगला सवाल यह रहा आपकी स्टीन पर the most written about track and field athlete of 2022 हाँ जी इन में से कौन इन में से किस ने उसेन बोल्ट को पीछे पचाड कर उसेन बोल्ट को पचाड कर एक पद हासिल किया है कि 2022 में सब्ते जादा अगर किसी athlete के बारे में लिखा गया, articles लिखे गये track में रहा हो वो कौन सा athlete है हमारा बताओ बताओ जल्दी से answer करो जल्दी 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 सारे बच्चे, सारे बच्चे 800 से जादा articles इन के बारे में लिखे गए है हाँ जी, field athlete यह Anderson Peters है, नीरज चोपडा है PV सिंदू है, Justin Gatlin है बताओ जल्दी से बताओ मुझे यह है नीरज चोपडा, भारत के javelin thror Olympic gold medalist Olympic gold medalist नीरज चोपडा चलिए, अगला सवाल आ गया है इन में से किस area को यहाँ पर tobacco free zone recently declare किया है tobacco free zone ठीक है, यह सवदार जंग hospital है Ames Patna है, Ames Jodhpura है, Ames Dilli है अजी, tobacco free zone अभी अभी declare किया गया है tobacco free zone हमारी parliament के अंदर में एक bill भी अभी raise हुआ है सरकार ने एक decision लिया है अभी अभी, वो क्या decision है कि जो tobacco products हमारे होते है loose tobacco जो होता है loose tobacco, यह band हो जाएगा विकना loose tobacco जो है, वो विकना बंद हो जाएगा इनको लगता है कि इस तरह से sale जो है वो reduce की जा सकते है, consumption जो है वो reduce की जा सकती है इन्होंने loose tobacco को band लगाने का फैसला लिया है यानि कि आप एक cigarette खरीते हो, दो cigarette खरीते हो आप पूरा box खरीतना पड़ेगा ठीक है, पूरा box तो loose जो product है, loose tobacco products जो है उसकी विक्री बंद हो जाएगी क्योंकि सरकार कहती है कि इसके चलते हुए जो consumption है उसको कम किया रहा सकता है क्योंकि अगर कोई afford ही नहीं कर पाएगा ठीक है, एक दो basically पूरा box करीतना तो वो consumption भी नहीं करेगा यह सरकार को ऐसा लगता है यह सरकार को ऐसा लगता है, इसलिए सरकार ने ऐसा initiative लिया है तो अभी अभी एक tobacco free john declare किया गया एमस दिल्ली, एमस दिल्ली, एमस दिल्ली, ठीक है जी यास यास टबैकू, और न्यूजिलेंड ने भी tobacco free policy बनाई है न्यूजिलेंड की policy यह है कि 2009 के बाद जो भी generation यहाँ पर पैदा हो रही है उसके लिए tobacco ban है, उसके लिए tobacco ban है चलिए, आगे बढ़ेंगे, अगला सवाल आपके सामने आपकी screen पर है इन में से कोन best researcher on tuber closest बने है हिमाचर परदेश से जिनको international conference on recent advancing in bio technology जो कि अभी डॉक्टर अम्बेद कर institute जलंदर में organize करेगी थी वहाँ पर award दिया गया है, यह निशांत गुपता है, अभी जीत गुपता है विवेक शर्मा है या इन में से कोई भी नहीं, बताओ जल्दी से हिमाचर परदेश के teacher है, government medical college हमीरपूर के teacher है यह जिनको यह award दिया गया है, government medical college हमीरपूर के teacher है जिनको tuber clauses के उपर research करने के लिए अवाड दिया गया है, government medical college biochemistry department में पढ़ाते हैं, इनका नाम है निशांत गुपता, इनका नाम है निशांत गुपता चलिए, अगले सवाल की तरफ चलते हैं, अगला सवाल क्या कहता है राजस्थान Electronics Industries Limited and Sunfuels Electric Company जो है, यह charging stations बना रहे हैं, electric vehicles को लेगे तो पाँच electric vehicle charging stations सबसे पहले बनाये जाएंगे, हिमाचर परदेश के किस district के अंदर, हिमाचर परदेश के किस district के अंदर, बताओ जल्दी से हिमाचर परदेश के किस district के अंदर, सबसे पहले यह 5 जो electric vehicle के charging stations लगाए जा रहे हैं, हांजी, उत्तर करो, मिरे को सारे बच्चे चाहिए कि सारे बच्चे अंसर करेगे, हांजी, क्यूंकि सबको पताए यह, अभी तो पढ़ा था हमने, शिमला, शिमला, शिमला के अंदर, 5 electric vehicle charging stations लगाए जा रहे हैं, और सबसे पहले secretariat की जो गाडियां है, उनको बदला जाएगा electric vehicle से, secretariat की जो गाडियां, चलिए अगला सवाल, हांजी, international hockey federation का men world cup 2023, जो है, हांजी, बताओ, men hockey world cup 2023, बताओ, का होने जा रहे है, हांजी, बताओ, यह भारत के अंदर, कहां पे हो काला रहा है, और एक अंदर हो रहा हो रहा है, बहुत बड़े है, बहुत बढ़ बढ़े हो रहा है, अनका नाव है नम्वीन पतनाय, इनका होकी से अपना ही बहुत जáки लाइग leftover करने के लिए काफी कुछ करता, जबेन पतनाय, हांची अगनेशी लार गनेशी लाल हांजी उड़ गया उड़के नया आगया नया जब आता है तो हम गनेश वंदना करते हैं गनेशी लाल ठीक है उड़ गया उड़के नया आगया उड़िसा से उड़ गया उड़के नया आगया नया मतलब नमीन ठीक है और जब भी कुछ चीज नहीं आती हम गने बताओ जल्दी से बताना है मेटे फ्रेडरिक्सन जो है इंसमें से किस देश की नहीं परधान्मंत्री मनी है डैनमांक आयरलेंड इंडिया पॉटुगल बताओ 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 जल्दी जल्दी बताओ जल्दी जल्दी भारत तो हो नहीं सकता क्योंकि मोदी जी कुरसी छोडेगे नी ठीक है भारत तो हो नहीं सकता क्योंकि मोदी जी कुरसी छोडेगे नी आरलेंड के प्राइब इनिस्टर की अभी हमने बात करी थी ठीक है ठीक है अगला सवाल आपके सामने आ चुका है इनिशेटिव लाँच किया है जिसका नाम है सर्फेस वाटर एंड ओशन टॉपग्रेफी एक मिशन लाँच किया है जितना भी अर्थ सर्फेस में यानि कि जितनो हमारे ओशन से लेक्स है उनके ओपर पानी कितना बचा हुआ है उसको सब्सक्राइबाश करने के लिए किस लेफल तक पानी पुछ exists के लिए स्वाट नाम का कैंपुंशन इंवेसे कि स्पेशः ऐंथ्य लाँच क्या है यह इस रोहस इस पेस्टेश् नासा है नासाया यह जल्दी से बता देना अ Ouais बढ़िया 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 यहством नासा, National Aeronautics and Space Administration, इसने स्मोर्ट नाम का एक मिशन, यानि की सर्फेस वाटर और ओशन टॉपगरफी, एक मिशन जो है, लाँच कर दिया है, नासा, चलिए, दोस्तों ये था आज का हमारा करेंट अफेस, एंड करेंट अफेस के कुछ MCQ, हमने डिसकस किया है, मैं उबीद करत आज़ेश के अंदर बहुत सारे government exams निकल रहे हैं, और बहुत सारे government exams बहुत जल्दी निकलने वाले हैं, टिक है, ये सारे exams तो है, इन को लेकर notification जो है, वह बहुत जल्दी, SPSI का notification तो निकला हुआ है, हनको लेकर notification फॉरंदर जो है, वह आने वाले है, J.O.A. का भी दुब 12609 और किसी भी तरह का doubt हो तो comment section में लिखेगा ठिक है जी किसी भी तरह का doubt हो comment section में लिखेगा ठिक है जी हाँ जी हाँ जी मंतली करण्ट है फिर भी करवा देंगे सब कुछ पढ़ा देंगे आपको चिंता मत करो अब ठीक है बस चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बाइलाइक अंद वायना नहीं भूलना PDF मिलेगी टेलीग्राम के उपर है बाइलाइक है अल रखी काओ